संत लूकस का सुसमाचार अध्याय सत्रह तैंतीसवां वचन हमसे यह कहता है, जो अपना जीवन सुरक्षित रखने का प्रयत्न करेगा वो उसे खो देगा, और जो उसे खो देगा वो उसे सुरक्षित रखेगा। आकाश बशीर महज 18 साल का था जब उसने लाहौर के पास योहनाबाद के सेंट जॉन चर्च में एक आतंकवादी को हमला करने से रोका था। वो Saint Don Bosco Technical Institute का स्टूडेंट था। वह चर्च की चौकीदारी करने में वॉलंटियरिंग किया करता था। वो दिन था 15 मार्च 2015 का, रविवार का दिन था। आकाश चर्च के एंट्रेंस में अपनी ड्यूटी कर रहा था। उसके साथ उसका दोस्त भी शामिल था। उस दिन के मिस्सा बलिदान के लिए सेंट जॉन catholic चर्च में लगभग ढाई हजार लोग जमा थे। आकाश को खबर मिली कि 500 मीटर दूर चर्च ऑफ क्राइस्ट एक एंग्लिकन चर्च में आतंकी हमला हुआ है। आकाश ने एक आतंकी को हथियारों के साथ चर्च में घुसने की कोशिश करते देखा। आकाश और उसके दोस्त को हटाकर वो चर्च में बॉम्ब ब्लास्ट करना चाहता था। आकाश ने उसे रोका। उसने आतंकी के जैकेट में विस्फोटक देखा, पर आकाश ने उस आतंकी को चर्च के अंदर घुसने नहीं दिया। आतंकी ने आकाश को यह कहकर डराया कि उसके पास बॉम्ब है। आकाश नहीं डरा। उसने आतंकी को गले लगाकर यह कहा कि तुम्हें जो करना है करो, मैं मर जाऊं पर तुम्हें चर्च के अंदर घुसने नहीं दूंगा। उस आतंकी ने खुद को बम से उड़ाया। आकाश उस बॉम्ब ब्लास्ट में मर गए, पर उसने हजारों लोगों की जान बचाई। आकाश एक catholic था, पर पाकिस्तान में ईसाई होने की वजह से उसे हरासमेंट, धमकी और पक्षपात का सामना करना पड़ा। आकाश पाकिस्तान के सारे कैथोलिक्स के लिए एक इंस्पिरेशन बना। उन्हें सारे मुश्किलों के बावजूद अपने विश्वास में डटे रहने के लिए उदाहरण बने। टेररिस्ट अटैक के बावजूद सेंट जॉन कलिसिया में अभी भी विश्वासी आते हैं, अपने बच्चों को बपतिस्मा देते हैं। साल में लगभग 800 बपतिस्मा होते हैं। वो पैसों के मामले में गरीब कलिसिया हो सकती है, पर विश्वास के मामले में अमीर हैं। आकाश की मां ने जब एक बार उसे चर्च की चौकीदारी करने से रोकना चाहा तब उसने कहा, मुझे अपनी परवाह नहीं है, मैं तो लोगों के लिए चौकीदारी करता हूँ। 6 जनवरी 2016 को चर्च के फादर फ्रांसिस गुलजार ने लाहौर के आर्च बिशप सेबेस्टियन शॉ को खत लिखा कि आकाश की शहादत को वेदी का स्थान मिले। उन्होंने उसे रोम को फॉरवर्ड किया। वहां से मंजूरी मिली। आकाश बशीर पाकिस्तान का पहला servant of god बना। Akash Bashir pray for us.